नमस्कार मित्रों, आज थोड़ा लाइट मूड में हूँ और आप भी घबराइए नहीं वीडियो देख के, कहीं मैं ज्ञान का पिटारा तो नहीं खोल रहा। नहीं, बिल्कुल कोई बात नहीं करूँगा। ये भी नहीं करूँगा कौन सा एसिड स्ट्रांग है, कौन सा वीक है, पीरियोडिक टेबल में कितने एलिमेंट्स हैं, उनका क्या एटॉमिक नंबर है, मीडिया का क्या रोल है, लोकतंत्र क्या है, कोई बात नहीं करूँगा। आज लाइट मूड में था और जब नहा के आया, शीशे में अपना चेहरा देखा, हल्की सी दाढ़ी सफेद बड़ी हुई दिखी। आज मन की बात करने की इच्छा कर रही है। आज आप लोगों से मन की बात करूँगा। अब मैं इसको वेदना कहूँ या संवेदना कहूँ या मैं हास्यास्पद कहूँ, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन मेरे मित्र जरूर इसमें मेरी मदद करेंगे। मित्रों, आजकल जब जब टीवी खोलता हूँ तब तब रिमोट अपने दाहिने हाथ में रखता हूँ। जी हाँ, पूरी सत्यता से कह रहा हूँ। जब जब टीवी खोलता हूँ, ज्यादातर न्यूज ही सुनता हूँ, जब जब न्यूज चैनल देखता हूँ, रिमोट मेरे हाथ में होता है। ना जाने कब महापुरुष टीवी पर प्रकट हों और माइक में वो इतना जोर के चिल्लाने लगे कि मेरे पड़ोसी को डिस्टर्बेंस हो या मेरे घर में अप स्टेयर्स पे कोई कमरा बंद करके सो रहा हो, उसकी नींद में कोई खलल पड़े। एक कंपटीशन चल, चल पड़ा है और कंपटीशन की शुरुआत महामहिम ने की है। माइक पर कोई कितना तेजी से चिल्ला सकता है, कितना तेजी से चिल्ला के अपने आप को सत्यता के प्रति समर्पित कर सकता है। सत्यता है या नहीं ये मैं नहीं कहूँगा, लेकिन सत्यता के प्रति समर्पित करने के लिए माइक पर रैली में आजकल बोलने की एक बहुत अच्छी प्रतिस्पर्धा चली है। महामहिम ने की थी, उसके बाद विपक्षी नेता भी जितना जोर से चाहे माइक पर चिल्ला के बोलते हैं। मेरे भाइयों, मेरे भाइयों और बहनों, क्या प्रूव करना चाहते हैं ये राजनेता? जरा मुझे ये तो बता दीजिए, क्या माइक पर चिल्लाने से असत्य सत्य में परिवर्तित हो जाएगा? क्या माइक पर चिल्लाने से इस देश की जनता के कानों के अंदर आवाज जाएगी? नहीं। कृपया, कृपया मैं निवेदन करता हूँ जनता से भी और महामहिम से भी और विपक्षी नेताओं से भी, जरा मंच पर चिल्लाना कम कर दीजिए, माइक पर चिल्लाना कम कर दीजिए। यदि आपको इतना ही बुलंदी आवाज की है आपकी, तो किसी शिक्षक के पास आ जाइए। यदि शिक्षक के पास आने का समय ना हो, शिक्षक को अपने पास बुला लीजिए। कहां बुलाना चाहेंगे? रामलीला मैदान, गांधी मैदान, प्रगति मैदान? नहीं नहीं, अब प्रगति मैदान अब भारत मंडप हो गया है। कहां बुलाना चाहेंगे?
कभी अपनी आवाज़ को माइक में बुलंद करने का प्रयास मत कीजिए। माइक में तो हर कोई कर लेगा, एम्पलीफायर बढ़ा के कहीं तक आवाज़ पहुँचा देगा। बिना माइक के आपकी आवाज़ में कितनी शक्ति है मंच पर, वो प्रमाणित कीजिए। और वो प्रमाणित करने के लिए आपको किसी शिक्षक को ही चुनना होगा। वैसे शिक्षक कभी किसी राजनेता से मुकाबला नहीं करना चाहेगा, क्योंकि शिक्षक की एक अपनी डिग्निटी होती है, एक अपना स्टेटस होता है, वो क्यों राजनेता से मुकाबला करेगा। लेकिन यदि अपनी आवाज़ की बुलंदी को आपको साबित करना है तो कृपया माइक के बिना जरा किसी शिक्षक से मुकाबला करके देखिएगा। मालूम है मुझे ये बात कई लोगों को चुभ रही होगी। मैं महामहिम की बात नहीं कर रहा, मैं राजनेताओं की बात नहीं कर रहा, भक्तों की बात कर रहा हूँ। लेकिन भक्तों का काम तो चुपचाप बैठ के सुनना होता है। शिक्षा का काम सृजन करना होता है। शिक्षा की परिभाषा यही है, सृजन की तीव्र उत्कंठा, नवीन मूल्यों को स्थापित करने की प्रबल इच्छा, आँखों की कोर में पनपते नवीन स्वप्नों, वही शिक्षक होता है। और चाणक्य जी ने तो बहुत स्पष्ट कहा था, निर्माण और प्रलय शिक्षक की गोद में पलते हैं। बिल्कुल सही कहा था। Both construction and destructions are in the hands of the teacher. तो मित्रों, बुरा मत मानना, भक्तों का काम तो गोदी में बैठना है, गोदी में बैठ के लॉलीपॉप चूसना है। लॉलीपॉप जब मुँह से निकले तब तारीफों के पुल बांधना है, और यदि कोई तारीफ नहीं करे उसको क्रिटिसाइज करना है, उसको उखाड़ के फेंकना है। भक्तों, इसी काम में आप लगे रहिए, मुझे कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। गोद में बैठ के लॉलीपॉप चूसिए, गोद में बैठ के आनंद लीजिए। लॉलीपॉप मुँह से निकले तो जरा प्रशंसा के पुल बांधते रहिए, उसमें कभी कभी ना करिएगा। अभी जरा दो महीने तो मैं आपकी अटेंशन चाहूँगा। मित्रों, जो खास भक्त हैं कृपया वो गुणगान करते रहें, गुणगाथा गाथा गाते रहें महामहिम की और दूसरे राजनेताओं की। और शिक्षक निर्माण और प्रलय, प्रलय तो नहीं करेगा, चाणक्य ने कहा था निर्माण और प्रलय शिक्षक की गोद में पलते हैं, लेकिन निर्माण का काम करता रहेगा। ऐसे महामहिम को, राजनेताओं को सैल्यूट करता हूँ। नमस्कार।